अस्सलाम वालेकुम, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज रिपब्लिक डे यानी कि गणतंत्र दिवस के अवसर पर मैं आज आप लोगों के साथ एक ट्रेडिशनल सी रेसिपी शेयर करूंगी। सो आज की मेरी पहली रेसिपी है खट्टी मीठी चटपटी सी चटनी और दूसरी रेसिपी है Chawal ki roti। ये दोनों ही परंपरागत भोजन है और बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं, टेस्टी होते हैं और ये दोनों ही हमारे तिरंगे को भी बखूबी दर्शा रहे हैं। तो वक्त ज़ाया नहीं करते हैं, चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं टमाटर की मसालेदार मीठी चटनी बनाऊंगी। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे हाफ के जी यानी आधा किलो टमाटर लिया था, उसे अच्छे से वॉश कर लिया था और मैंने उसे सिंपली कट कर दिया है इस तरह से। Then मैंने एक दगची चढ़ा दी है और उसमें हाफ टेबल स्पून सरसों का तेल ऐड कर रही हूँ। मैं अच्छे से गर्म होने दूंगी। सो, तेल जब अच्छे से गर्म हो गया तो मैंने यहाँ पे वन फोर्थ टी स्पून अजवाइन लिया है, वन फोर्थ टी स्पून मंगरेला लिया है, हाफ टी स्पून सौंफ लिया है और डंटी के साथ साबुत तीन लाल मिर्च सूखी वाली ली है मैंने। और इन सब चीज़ों को मैं दगची में डाल दे रही हूँ गरम सरसों के तेल में। तो ये देखिए अच्छे से ये पक रहा है। मैं इसे प्रॉपरली मिक्स कर लूँगी और इसे ब्राउनिश करना है। मैंने फ्लेम को लो रखा है ताकि इसके पार्टिकल्स उड़े नहीं। So as you can see सभी चीज़ें अच्छे से ब्राउनिश हो गई है। तो मैं कटे हुए टमाटर को इसमें डाल दूंगी। लो फ्लेम पर मैं इसमें वन टीस्पून नमक ऐड कर रही हूँ। ऐसे आप स्वाद अनुसार नमक डाल सकते हैं। उसके बाद एक छोटी कटोरी भर पानी इसमें डाल दीजिए। उसके बाद इन सब चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर दीजिए। हाई फ्लेम पर ही मिक्स करिएगा ताकि ये अच्छे से पक सके और इसे कवर करके पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पर छोड़ दीजिए। आफ्टर फाइव मिनट्स मैं इसको अच्छी तरह मिक्स कर दूंगी ताकि जो भी टमाटर के पार्ट है, टुकड़े हैं, वो अच्छे से टूट जाएं। तो इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए और फ्लेम को मैंने लो कर दिया है। इस तरह से मिक्स करते जाइए। तो ये देख सकते हैं आप, ये गल गया है। हमें इसे और अच्छे से मिक्स कर देना है, गाढ़ा करना है हमें इसे। टमाटर की चटनी गाढ़ी हो गई है तो मैं इसमें ढाई सौ ग्राम चीनी यानी शुगर ऐड कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हैं और आप चाहें तो इसकी जगह मिठा यानी कि गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए टमाटर की चटनी कितने अच्छे तरीके से पक रही है। तो हमें इसे और अच्छे से मिक्स कर लेना है, चला लेना है, प्रॉपरली इसे चला लेना है। हमने इसमें शुगर यानी चीनी ऐड किया है तो चीनी पानी छोड़ेगा, तो इसे हमें तीन मिनट तक लगातार चलाते रहना है, प्रॉपरली इसे मिक्स कर लेना है। आफ्टर थ्री मिनट्स शुगर डालने से इसका कलर कितना खूबसूरत दिख रहा है, अच्छा ऑरेंज कलर आया है और ये अच्छे से गाढ़ा भी हो गया है और ये पक गया है। तो हमारी टमाटर की खट्टी मीठी सी चटनी रेडी है। तिरंगे का पहला रंग यानी कि केसरिया रंग बन चुका है, यानी कि हमारी टमाटर की चटनी डिलीशियस सी रेडी है। हमने शुरुआत कुछ मिठास से की थी, तो अब हम तिरंगे के दूसरे रंग पर आते हैं जो कि है सफ़ेद, और हम Chawal ki roti बनाने वाले हैं। तो Chawal ki roti बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सात सौ ग्राम चावल का आटा लिया है जो कि मैंने अच्छे से चाल यानी छान लिया था। और उसके बाद मैंने यहाँ पे दगची में आधा लीटर पानी बॉयल होने के लिए चढ़ा दिया। इसे अच्छे से खौला देना है, फुल बॉयल कर लेना है। तो थोड़ी देर बाद आप देख सकते हैं पानी अच्छे से बॉयल हो गया है। इस पानी में मैं चावल के आटे को डाल दे रही हूँ। फ्लेम मैंने हाई रखा है और पूरे चावल के आटे को मैंने डाल दिया फुल बॉयल पानी में और इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी ताकि चावल का आटा पानी में अच्छे से घुल जाए और अच्छे से पानी में ही पक जाए। Then मैं इसमें वन टीस्पून नमक ऐड कर रही हूँ। नमक डालने से रोटी में एक स्वाद आ जाएगा, रोटी फीकी नहीं लगेगी और बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। Then चूल्हा बंद करके इसको अच्छे से कवर करके पाँच मिनट तक छोड़ दीजिए। आफ्टर फाइव मिनट्स ये भाप में ही अच्छे से पक गया है तो मैं इसे एक बोल में निकाल ले रही हूँ। आप चाहें तो किसी भी बर्तन में इसे निकाल सकते हैं। और मैं अभी अपने बोल के हिसाब से ही उतना ही आटा निकाल रही हूँ। और इसे मैं सानूँगी। उसके लिए मैंने एक बाउल ठंडा पानी लिया है। पहले थोड़ा सा पानी लेके स्प्रेड कर दे रही हूँ। अगर एक बैग हम बहुत ज़्यादा पानी डाल देंगे तो हमारा जो डो बनेगा वो गीला बन जाएगा। तो ऐसे थोड़ा थोड़ा लेके हम स्प्रेड करते जाएँगे पानी को और फिर आटे को सानते जाएँगे। जिस तरह हम नॉर्मल आटे को, गेहूँ के आटे को नॉर्मल हम सानते हैं, उसी तरह सेम प्रोसेस से हम इस आटे को भी सानेंगे। So as you can see आटा कितना मुलायम लग रहा है, एकदम चिकना हो गया है आटा। इतना सॉफ्ट ये दिख रहा है कि बूढ़े लोग या बच्चे भी आसानी से इसे खा लेंगे। तो हमारा डो चावल का रेडी है और इसे कवर करना ना भूलिएगा। जैसे ही आटा सना जाए इसे कवर कर दीजिएगा और रोटी भी बनाइएगा तो इसे कवर करते रहिएगा because ये हवा से फटने लगता है आटा तो कवर करना बहुत ही ज़रूरी है। तवा मैंने गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है। चावल की डो को मैंने कवर करके यहाँ पर रखा है। Then मैंने यहाँ पे चावल का सूखा आटा लिया है रोटी बनाने के लिए, जिसे हम खुश्की भी कहते हैं। सबसे पहले चावल का सूखा आटा मैंने हाथ में लगा लिया आपको लोई बनानी है उतना आटा ले लीजिए चावल का।
हैं। जितनी बड़ी आप।
और उसे गोल घुमाते जाइए इस तरह से। Then सूखे आटे में इसे दो बार अच्छे से डिप कर दीजिए ताकि रोटी बेलने टाइम बहुत आसानी हो हमें चावल की रोटी अच्छे से बेला सके। और लोई लेने के बाद चावल की डो को कवर करना ना भूलें क्योंकि ये हवा से फटने लगता है तो हमेशा कवर कर दें जब भी लोई के लिए ले लें तो। और फिर जो हमने लोई ली थी उसे अच्छी तरह गोल आकार में बेल दीजिए। जितनी बड़ी जितनी छोटी बनानी है उस हिसाब से आप इसे अच्छी तरह गोल बेल दीजिए। Then तवी पर मैं हल्का सा रिफाइंड तेल डाल रही हूँ, इसकी जगह आप कोई भी तेल डाल सकती हो और उसे किचन क्लॉथ से अच्छे से पोंछ दे रही हूँ। इससे रोटी जो है वो तवे में सटती नहीं है, अच्छे से निकल जाती है। इससे तवा चिकना हो जाता है और उसके बाद आप चावल की रोटी को तवे पर डाल दीजिए और इसे घुमाते रहिए। हाई फ्लेम पर इसे अच्छे से घुमाते रहिए ताकि हर साइड चावल की रोटी की अच्छे से पक सके।
एज you can see रोटी अच्छे से फूल रही है और अच्छे से पक भी गई है। तो इसका मतलब Chawal ki roti तैयार है, रेडी है। कितनी खूबसूरत दिख रही है और अच्छे से फूली भी है। इसे आप एक प्लेट में निकाल लीजिए। ये देखिए, बहुत ही अच्छी तैयार हुई है Chawal ki roti। इसे आप किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं और इसे आप चटनी के साथ भी ट्राई कर सकते हैं। और ये देखिए कितने आसानी से टूट जा रही है ये रोटी। बच्चे बूढ़े कोई भी इसे आसानी से खा सकता है। आप इसे वेज या नॉन वेज किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं।
है।
तो हमारी दूसरी डिश भी तैयार। Last but not the least, जो मेरी तीसरी रेसिपी है वो है Namkin Hari Chutney। तो चलिए बनाते हैं। Namkin Hari Chutney बनाने के लिए मैंने यहाँ पे धनिया पत्ती ली है, दो से तीन जड़, लहसुन पत्ती दो से तीन जड़, सात से आठ हरी मिर्च और एक टमाटर लिया है। मैंने तवा हल्का गर्म कर लिया, उसके बाद मैंने यहाँ पे मिर्च डा-, डाली है तवे पर, हल्का भून लूँगी मैं इसको। मिर्च हल्की भुना गई तो मैं इसमें टमाटर डाल दी हूँ और इसे भी भून लूँगी। इसे ब्लैकिश हमें कर देना है, लाइट ब्लैकिश। तो ये हल्का इसे घुमाते जाइए, हाई फ्लेम है, और इसे ढक दीजिए, थोड़ी देर के लिए ढक दीजिए, दो से तीन मिनट तक। तो ये देखिए, देख सकते हैं ब्लैकिश हो गया है, अच्छे से भुना गया है, मिर्च और टमाटर दोनों ही अच्छे से भुना गया है। तो मैं इसमें लहसुन की पत्ती भी ऐड कर दी हूँ। मैंने लहसुन की पत्ती को स्लाइस्ड कट कर दिया था और इसे भी मैं हाई फ्लेम पर अच्छे से भून लूँगी। उसके बाद मैं इसे भी ढक दूंगी, दो से तीन मिनट तक मैं इसे भी अच्छे से भून लूँगी। आफ्टर टू टू थ्री मिनट्स मैं इसका ढक्कन खोल रही हूँ तो ये भी अच्छे से भुना गई है, ब्लैकिश हो गई है। तो मैं इसको भी धनिया की पत्ती के प्लेट में डाल दूँगी, सभी चीज़ों को, लहसुन की पत्ती, मिर्च और टमाटर को। तो ये देखिए मैंने डाल दिया है। अब इन सब चीज़ों को मैं मिक्सी जार में डाल दे रही हूँ। टमाटर को हम अभी नहीं डालेंगे। मैंने लहसुन की पत्ती, मिर्च और धनिया पत्ती डाल दी है सारी। मेरी अम्मा बहुत ही टेस्टी इन सब चीज़ों को बनाया करती थी। तो मिर्च मैंने इसमें ज़्यादा डाली है तो नमक भी हम ज़्यादा डालेंगे। थ्री टीस्पून मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। बहुत ही लजीज ये तैयार होता है। तो मैंने इसे अच्छे से ग्राइंड कर दिया है और ग्राइंड करने के बाद मैं इसमें टमाटर को छील के डाल रही हूँ। जो हमने टमाटर भूना था, अब ये सू ठंडा हो गया और अच्छे से छिला जा रहा है तो मैंने इसमें ऐड कर दिया और इसे भी मैंने ग्राइंड कर दिया है। तो ये Namkin Hari Chutney रेडी है और मैं इसे एक बोल में निकाल ले रही हूँ। बहुत ही स्वादिष्ट और नमकीन अच्छा मज़ा देती है, तीखापन डालती है। और लास्ट में मैं इसमें वन टेबल स्पून सरसों का तेल ऐड कर दे रही हूँ। Namkin Hari Chutney में सरसों का तेल डालने से ये इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ा देता है, जायका बढ़ा देता है। बहुत ही लजीज तैयार होती है ये। और इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर लीजिए तो ये रेडी है। तिरंगे का आखिरी रंग भी तैयार।
तो अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। Thanks for watching it.